हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। जैसा आप सबको पता है कि हमने ITI first year और ITI second year की क्लास जो है स्टार्ट की है, ठीक है। तो जिसमें हम आज जो ITI second year से जो रिलेटेड है उस पर वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। तो इससे पहले हमने दो चैप्टर इसमें कंप्लीट कर लिए, जिसमें हमने डीसी मोटर और डीसी जनरेटर पढ़ लिया था, उनके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिए थे। तो आज हम लेके आए हैं 3 phase induction motor. तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। इस वैसे मैं इस पर पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है। तो आप अगर डीपली अगर पढ़ना चाहते हैं तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। इस पर मैं जो है सेकेंड ईयर जो है ITI second year से जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ें होंगी वो इसमें कवर करूँगा, जो जो क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं, ठीक। तो आप स्टार्ट करते हैं इसको। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है कि 3 phase squirrel cage induction motor का सिद्धांत क्या है और इसके मुख्य वाक्य हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसमें working principal देखेंगे कि इंडक्शन मोटर का working principal क्या होता है, ठीक है। तो 3 phase induction motor जो होता है उसका working principal आपका ट्रांसफार्मर की तरह होता है, यानी म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक। तो क्या होता है जब हम इसके क्या होता है आपके जो डीसी मोटर होती है इसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है उसका रोटर, ठीक है, जो घूमता है, और एक होता है उसका स्टेटर। ये होता है स्टेटर, ये होता है रोटर, ठीक है, अंदर वाला। तो रोटर इसका इसका रोटर घूमता है, स्टेटर इसका स्टेशनरी पार्ट है। तो इसके स्टेटर में जब हम क्या करते हैं 3 फेज सप्लाई देते हैं। मैं इसकी वर्किंग आपको बता रहा हूँ। स्टेटर में हम 3 फेज सप्लाई देंगे, ठीक है। तो 3 फेज सप्लाई के देने के कारण जो इसका स्टेटर है इसमें एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, यानी जो स्टेटर है इसमें ऐसे एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड अंदर इसके जनरेट होगा, ठीक है। तो आपको पता है कि ठीक है, और जो इसका रोटर होता है वो स्टार्टिंग में रोटेशन आपका क्या होता है स्टेशनरी होता है। तो ये जब रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड इसमें रोटेट होता है तो ये क्या करता है, जो ये आर्मेचर है, जो ये आर्मेचर है इस फ्लक्स को कट करता है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फ्लक्स को कट करता है, जिसके कारण क्या होता है आपका इस रोटर में ईएमएफ जनरेट हो जाती है, ठीक। तो जब ये ईएमएफ इसमें इंड्यूस होता है तो ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण जो होता है इस रोटर में एक करंट इंड्यूस होती है, ठीक है। तो एक करंट फ्लो होना स्टार्ट करती है इसमें। तो इसके कारण जब ये करंट इसमें रोटर में करंट जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ उसके कारण जो करंट फ्लो हो रही है उसके कारण इसमें भी एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, ठीक है। तो क्या करता है जो स्टेटर का मैग्नेटिक फील्ड है ये रोटर पे क्या करता है, एक फोर्स लगाता है। तो फोर्स लगाता है तो क्या, जिसके कारण क्या होता है आपका रोटर घूमने लग जाता है, ठीक है। तो ये इसका working principal है।
ठीक, आपको पता है किसी मैग्नेटिक फील्ड में जब हम किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को रखते हैं तो उसमें क्या होता है, एक फोर्स लगता है। तो सेम है कि इसमें करंट इंड्यूस हो जाता है, तो करंट इंड्यूस होता है तो इसका क्या होता है, इसमें एक फोर्स लगता है, किसमें, रोटर में, जिसके कारण आपका रोटर क्या होता है, घूमने लग जाता है। ठीक है, तो ये इसका working principal है। अब रोटर में जो करंट इंड्यूस होता है वो देखो, जब रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड आपका जनरेट होता है तो इसमें क्या होता है, मान लो यहाँ पे नॉर्थ और साउथ पोल बन जाते हैं आपके। ठीक है, सेम टू सेम क्या होता है, जब रोटर में करंट इंड्यूस होती है तो इसमें भी क्या होता है, पोल जनरेट होते हैं। तो ये जो पोल जनरेट होते हैं ये अपोजिट होते हैं। ठीक है, इसमें यहाँ पे ये एस होगा, यहाँ ये एन होगा। तो जब आपका रोटर के पोल घूम रहे हैं तो क्या करेगा, एन जो होगा एस को अपनी ओर खींचेगा। तो एस जब एन एस को अपनी ओर खींचेगा तो एस क्या होगा, घूमेगा। इधर जो होगा ये ये एन जो है इस जो ये एस है ये इस एन को घूमेगा, तो जिस कारण आपका रोटर ऐसे घूमता रहता है। तो ये फोर्स हमें यहीं से मिलता है कि ये जो स्टेटर के पोल हैं वो रोटर के पोल को अपनी अपने साथ क्या करते हैं, रोटेट कराते हैं, जिसके कारण आपका रोटर ये घूमता रहता है। तो ये इसका working principal है। तो एक बार मैं इसको समझा देता हूँ दोबारा। जब हम इसके स्टेटर में थ्री फेज सप्लाई देते हैं तो इसके अंदर एक rotating magnetic field generate generate होता है। थ्री फेज सप्लाई जो होती है हमेशा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करती है आपका। ठीक है, जिसके कारण क्या होता है, रोटर में एक रोटर क्या करता है, उस रोटेटिंग मैग्नेटिक फ्लक्स को कट करता है, इसके अंदर एक ईएमएफ जनरेट होती है। इस ईएमएफ के कारण रोटर के अंदर करंट इंड्यूस होती है। करंट जो इंड्यूस होती है वो क्या करती है, लेंज लॉ के जो हाँ जो करंट इंड्यूस होती है वो क्या करती है, अपना मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी। अपना मैग्नेटिक फील्ड किस तरीके से बनाएगी, उसमें क्या हो जाएंगे, यहाँ साउथ पोल और यहाँ पे एन पोल जनरेट हो जाएगा। ठीक है, जबकि स्टेटर में क्या है, ऊपर एन है और एस है। तो ये अपोजिट पोल जब आमने सामने आते हैं तो एक दूसरे को क्या करते हैं, अपने अपनी तरफ खींचते हैं, जिसके कारण क्या होगा, रोटर जो स्टेटर है उसका मैग्नेटिक फील्ड तो घूम रहा है, तो क्या करेगा, स्टेटर के जो पोल है उसको भी अपने साथ घुमाने का प्रयास करेगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोनों रोटेट करते रहते हैं। जो रोटर होता है वो हमेशा, रोटर की स्पीड हमेशा फील्ड की स्पीड से कम होती है, यानी जो फील्ड की स्पीड जो होती है वो एन एस होती है और रोटर की जो स्पीड बोलते हैं उसे एन आर बोलते हैं। तो एन आर हमेशा कम होगा, एन एस अगर पंद्रह सौ है तो एन आर है तो साढ़े चौदह सौ इसके आसपास होगा, मतलब कम होगा। ठीक है, क्योंकि ये दोनों सिंक्रोनस स्पीड में नहीं घूम घूमते हैं आपके three phase induction motor. Synchronous motor जब हम पढ़ेंगे तो उसमें ये दोनों सेम स्पीड से घूमते हैं। ठीक है, तो ये इसका working principal था आपका। बाकी जो मैंने आपको ये बता दिया कि ठीक है, जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है वो आपकी ट्रांसफार्मर की तरह वर्क करती है, यानी उसकी working principal कैसा है, ट्रांसफार्मर की तरह है, म्यूचुअल इंडक्शन बोल लो। ठीक है, उस उस पर बेस है। तो क्वेश्चन आता है कि जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर है वो किस किस मशीन की तरह काम करती है, उसकी working principal किस मशीन की तरह है, तो किसकी तरह है, थ्री आपकी ट्रांसफार्मर की तरह है। ठीक है, तो बाकी इसमें जो थ्योरी आप इसको पढ़ सकते हैं।
आप अगर इसको डीपली पढ़ना चाहते हैं तो इस थ्योरी को आप पढ़ सकते हैं, बाकी मैंने इसको समझा ही दिया है, ठीक है। वीडियो को पॉज करके पूरी थ्योरी जो है working principal इसका, ये आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी मैंने इसको आपको समझा दिया है ऊपर से, ठीक है। बाकी होता है कि इंडक्शन मोटर के मुख्य भाग, तो इंडक्शन मोटर के क्या क्या भाग होते हैं। तो इंडक्शन मोटर का आपका स्टेटर होता है, ये मैंने बता दिया। स्टेटर में क्या करते हैं हम, थ्री फेज सप्लाई देते हैं, ठीक है। स्टेटर क्या करता है, स्टेटर में आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है। तो उस रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जो इसके अंदर बनता है स्टेटर में, उसकी स्पीड कितनी होती है, एन एस इक्वल टू निकाल सकते हैं हम one twenty F upon P, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि जो रोटे रोटर का जो रोटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है उसकी स्पीड कितनी होती है, तो उसकी स्पीड होती है N S equal to one twenty F upon P. F यहाँ पे फ्रीक्वेंसी, पी यहाँ पे पोल, तो यहाँ पे इन वैल्यू इनकी वैल्यू रखेंगे तो एन एस की वैल्यू आ जाएगी। दूसरा आता है रोटर। रोटर कौन होता है, जो स्टेटर के बीच में होता है, जो घूमता है, आपका मोटर का जो भाग घूमता है उसे रोटर कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके अलग अलग आते हैं, सिंगल के, एक तो स्क्वायरल केज है आपका, ठीक है। स्क्वायरल केज के अंदर आता है आपका डबल केज और डीप बार, ठीक है। स्क्वायरल केज को सिंगल केज भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसको आगे देखते हैं। बाकी जो है डायग्राम आपको दिख रहा है, ये थ्री फेज इंडक्शन मोटर का जो है डायग्राम बनाया है, जिसको सारे पार्ट्स को खोल के बनाए गए हैं, ठीक है। बाकी जो ये भाग है इसका स्टेटर है, ठीक, और मोटर को इस रोटर को इसके बीच में रखते हैं, जैसे ये रखा हुआ है ना इसके अंदर यहाँ पे, तो इसके अंदर रोटर रखा हुआ है, ये स्टेटर हो गया। बाकी इसके ये एंड कवर हो गया आपके, ठीक है। ये इसका फैन हो गया, ये भी इसका कवर हो गया आपका, ठीक। अब इसके रोटर के बारे में देखते हैं। तो थ्री फेस इंडक्शन मोटर के जो रोटर होते हैं, सबसे पहले हमें इसमें ये याद रखना है, उसमें वाइंडिंग नहीं होती है, ठीक है। इस तरीके के रोटर होते हैं, जैसे ये बनाया है इसने डायग्राम में, तो ये थ्री फेस इंडक्शन मोटर का स्क्वायरल के जो रोटर है वो है, ठीक है। तो इसमें वाइंडिंग नहीं होती है। इसमें क्या होते हैं, दोनों साइड क्या होते हैं, रिंग्स होती हैं ऐसे, एंड एंड रिंग्स बोलते हैं इसे, और इसमें कंडक्टर होते हैं, बार कंडक्टर ऐसे, जो थोड़ा स्क्यू होते हैं, यानी तिरछे टाइप के होते हैं, ठीक है। तो ये एंड रिंग्स जो करती है, ये दोनों साइड एंड रिंग्स होती है इसकी, जो इस इस कंडक्टर को शॉर्ट करती है। शॉर्ट कर शॉर्ट करने का मतलब एक सर्किट पूरा करती है, तभी इसमें करंट इंड्यूस होता है। अगर आपके एंड रिंग्स नहीं होंगे तो इसमें ये ओपन सर्किट होगा, ठीक है, तारें ऐसे खुली होंगी, तो इनको शॉर्ट करने के लिए दोनों साइड ऐसे एंड रिंग्स लगाते हैं, ठीक। तो ये एंड रिंग्स का काम ही होता है इनको शॉर्ट करने का। तो ये जो होते हैं कॉपर या आपके एल्यूमिनियम के बार कंडक्टर होते हैं। कंडक्टर का मतलब वायर नहीं हो जाए होती है ऐसे आपके डंडे टाइप के बोल देंगे या, ठीक है। तो इन्हें कंडक्टर बोलते हैं आपके बार कंडक्टर, ठीक। तो यही क्या करते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स को कट करते हैं और इसमें ई एम एफ इंड्यूस होती है, करंट इंड्यूस होती है, ठीक। तो ये आपके कैसे आते हैं, सिंगल केज में, डबल केज, ये तो आपका सिंगल केज।
तो जो ये स्क्रू किया जाता है, ठीक है, स्क्रू मैंने आपको बता दिया क्या होता है, जो रोटर के कंडक्टर होते हैं उनको इस शेप में, यानी कुछ तिरछे शेप में जो बार कंडक्टर होते हैं उनको ऐसे रखा जाता है, ठीक है, सीधे नहीं होते, मतलब ऐसे उनको कुछ ऐसे तिरछे टाइप के क्यों रखते हैं इसको ऐसे, जो कॉगिंग इफेक्ट होता है ना एक, उसको कम करने के लिए। कॉगिंग क्या होता है, मैग्नेटिक लॉकिंग, यानी स्टेटर और रोटर के जो स्लॉट होते हैं ना, ठीक है, वो आपस में इंटरलॉक हो जाते हैं, यानी जो आपका मोटर स्टार्ट नहीं होते स्टार्टिंग में, यानी इसके कंडक्टर और उसके स्लॉट यानी अगर बराबर हैं दोनों के, स्टेटर के रोटर के, तो ये दोनों क्या हो जाते हैं आपस में लॉक हो जाते हैं, जिसके कारण ये रोटर स्टार्ट नहीं होता अगर हम इसको कितनी वोल्टेज दें। तो इस, इस फैक्ट को कम करने के लिए क्या करते हैं, जो स्टेटर के स्लॉट है तो उससे थोड़ा थोड़ा इसको तिरछे बनाए जाते हैं, मतलब ये, ठीक है, जिससे क्या हो इनके बीच में जो लॉकिंग है वो ना हो, कॉगिंग इफेक्ट जो हो वो ना हो, ठीक है। तो इस पर मैं सेपरेट वीडियो, वीडियो बनाऊंगा आपका कॉगिंग पे, तो उसमें आप इसको ईजिली समझ लेंगे, ठीक है। तो कॉगिंग को, कॉगिंग इफेक्ट को कम करने के लिए इसको स्क्रू बनाया जाता है, यानी जो इसके कंडक्टर होते हैं उसको कुछ तिरछे टाइप के बनाए जाते हैं, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं, बाकी इसमें आपको पता है, ये मैंने बता दिया इस रोटर के बारे में। अब इसमें ये तो सिंगल केज वाला था, अब हम पढ़ते हैं डबल cage rotor. तो अब हम देखते हैं double cage squirrel cage rotor, ठीक है। Double cage square, squirrel cage rotor का मैंने डायग्राम बना दिया, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक दो तरीके के कंडक्टर यूज़ करते हैं, एक बाहर और एक अंदर। बाहर वाले को हम आउटर बोलते हैं, इनर वाले, अंदर वाले को हम इनर बोलते हैं, ठीक है। बाहर वाले का रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है और इंडक्टेंस कम होता है, ठीक है। अंदर वाले का रेजिस्टेंस कम होता है, ठीक है, और इंडक्टेंस ज़्यादा होता है आपका। तो जब हमारा सिंगल cage rotor था तो हमने डबल cage rotor क्यों यूज़ किया, तो सिंगल cage rotor जो होता है हमारा, उसका स्टार्टिंग टॉर्क कम होता है, ठीक है, जो स्टार्टिंग का टॉर्क होता है वो कम होता है। तो हमें क्या करना है, मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क जो है उसको बढ़ाना होता है। तो स्टार्टिंग का टॉर्क बढ़ाने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस को ज़्यादा करना है, क्योंकि टॉर्क जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टेंस के, यह भी हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमें क्या करना है, रेजिस्टेंस को हाई करना है, तभी हमारा टॉर्क ज़्यादा बढ़ेगा, ठीक है। टॉर्क का मतलब है ज़्यादा लोड उठा सकेगा, ठीक है। तो क्योंकि टॉर्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लोड के, तो क्या होता है आपका, तो टॉर्क बढ़ाने के लिए हमें रेजिस्टेंस बढ़ाना पड़ेगा स्टार्टिंग का। तो स्टार्टिंग का रेजिस्टेंस को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, जो ये आउटर केज, आउटर जो हमारा रोटर, आउटर केज जो वाइंडिंग है या जो कंडक्टर है वो हाई रेजिस्टेंस का बनाते हैं। तो हाई रेजिस्टेंस का कैसे, कौन से उसका बना देंगे, जैसे हम बना देंगे पीतल का, एल्यूमिनियम का, ठीक है। तो इनका रेजिस्टेंस हाई होता है। इनर केज वाला जो होता है उसका क्या होता है, उसका रेजिस्टेंस हमें लो रखना है, तो वो यूज़ करते हैं कॉपर की, ठीक है, क्योंकि इनका रेजिस्टेंस क्या होता है, कम होता है, इंडक्टेंस ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हमें स्टार्टिंग टॉर्क को बढ़ाना है तो उसके लिए क्या है, रेजिस्टेंस हमने स्टार्टिंग में हाई रख दिया, हाई जैसे किसकी, पीतल की वाइंडिंग करती है तो उसका रेजिस्टेंस हाई होता है, तो उससे उसका टॉर्क क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, ठीक। तो स्टार्टिंग अब क्या होता है, जैसी ईएमएफ जैसे हम स्टेटर में सप्लाई देते हैं तो आपका क्या होता है, आर्मेचर जो ये रोटर है इसमें करंट इंड्यूस होता है, तो करंट जो इंड्यूस होता है स्टार्टिंग में वो कहाँ फ्लो होता है, आपका आउटर केज वाली में, बाहर वाली में ये करंट फ्लो होता है, ठीक है, क्योंकि अंदर वो जाता नहीं है तो बाहर वाले उसमें करंट फ्लो होता है, क्योंकि इंडक्टेंस यहाँ पे कम होता है उस समय, तो जो करंट होती है वो केवल बाहर वाले जो हमने कंडक्टर यूज़ कर रखे है उसमें फ्लो होती है, तो उसका रेजिस्टेंस हाई है तो उससे क्या हो जाएगा, उसका टॉर्क इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, तो टॉर्क इंक्रीज हो जाएगा आपका स्टार्टिंग टॉर्क। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, जैसे ही आपकी मोटर में क्या होता है, लोड पड़ता है, ठीक है, यानी मोटर स्टार्ट हो जाती है, तो उस केस में क्या होता है, तब तब आपका क्या होता है, जो अन करंट क्या होता है, अंदर जाना स्टार्ट करेगा, यानी फ्लक्स होता है आपका अंदर जाना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, क्योंकि आपको पता है जब मोटर स्टार्ट हो जाती है तो उसकी रोटर फ्रिक्वेंसी क्या हो जाती है, तो जब आपकी मोटर क्या करती है, स्पीड पकड़ लेती है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, ठीक है। अगर आप देखें तो फॉर्मूला होता है रोटर फ्रीक्वेंसी का एस एफ, ठीक है, F two equal to F one. तो उस समय आपकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, कब करीब दो से तीन परसेंट के आसपास हो जाती है, ठीक है, यानी टू से थ्री हर्ट्ज के आसपास हो जाती है। तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है तो उससे क्या हो जाता है, आपका इंडक्टेंस कम हो जाता है। जो स्टार्टिंग में इंडक्टेंस था वो अंदर करंट फ्लो नहीं करा रहा था आपका, यानी कॉपर जो कॉपर कंडक्टर वहाँ तक करंट नहीं आने दे रहा था, मगर फ्रीक्वेंसी कम हो गई तो आपका इंडक्टेंस यानी एल की वैल्यू कम हो गई, तो उससे क्या हो जाएगा, अब करंट आपका कॉपर जो ये कॉपर कंडक्टर है उसमें फ्लो होना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो इसमें करंट ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो इसका क्या हो जाएगा, इसका टॉर्क इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, तो टॉर्क भी इंक्रीज हो जाएगा। यानी हमें क्या हो गया, स्टार्टिंग में हमने रेजिस्टेंस बढ़ाकर इसका स्टार्टिंग टॉर्क भी ज़्यादा कर लिया और इसका रनिंग टॉर्क भी आपका अच्छा हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम डबल केज जो रोटर होता है उसका टॉर्क, स्टार्टिंग टॉर्क और रनिंग टॉर्क को बढ़ा देते हैं, ठीक है। जबकि सिंगल केज रोटर में क्या होता था, उसका टॉर्क कम होता है, ठीक है, तभी हम डबल केज रोटर यूज़ करते हैं। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब हम तीसरा देखते हैं डीप बार केज रोटर।
उसके बाद हम देखते हैं deep bar squirrel cage rotor, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आपके जो स्लॉट होते हैं ना, जो रोटर के स्लॉट होते हैं, उनको डीप किया जाता है, यानी गहरा बनाया जाता है, ठीक है। तो गहरा बनाया जाता है तो वाइंडिंग केवल क्या होगी, यहाँ नीचे होगी, इसके ऊपर ये एरिया क्या होता है, खाली होता है, ठीक है। तो एरिया खाली होने से क्या हो जाता है, यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो जब स्टार्टिंग में करंट फ्लो होती है तो उसके लिए हाई रेजिस्टेंस मिल जाता है, जिससे क्या हो जाता है, टॉर्क आपका इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो केवल इसमें इतना ही था, क्या है, स्लॉट को क्या करते हैं, गहरा करते हैं, कम से कम कितना, 10 से 12 गुना अधिक होता है, यानी जो आपका सिंगल केज है उससे 10 से 12 गुना गहरा करते हैं इससे, ठीक है। तो उससे आपका ऊपर के ऊपर का एरिया तो खाली हो जाता है, नीचे आपकी वाइंडिंग होती है, जो ये एरिया खाली है उससे आपका क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, करंट को ज़्यादा कवर करना, यानी फ्लक्स को क्या ज़्यादा एरिया, ज़्यादा एरिया कवर करना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, आपका रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा तो टॉर्क भी आपका इंक्रीज हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसका टॉर्क इंक्रीज कर लेते हैं, ठीक। तो इसमें केवल इतना ही था आपका। तो नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें, तो यहाँ पे आपके फॉर्मूले दिए हैं, ये स्लिप परसेंटेज का फॉर्मूला है, ये स्लिप का फॉर्मूला है N S minus N R, और ये इसका सिंक्रोनस स्पीड का। तो ये फॉर्मूला भी मैंने आपको पहले ही बता दिया था, जो स्टेटर में मैग्नेटिक फील्ड घूमता है उसके स्पीड का फॉर्मूला। अब आता है रोटर की फ्रीक्वेंसी। तो जब रोटर आपका स्टार्टिंग में क्या होता है, स्थिर होता है, यानी कोई मूवमेंट नहीं करता, उस समय जो रोटर की फ्रीक्वेंसी होती है वो स्टेटर की फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है, यानी F two minus F two equal to F one. मगर जब आपके मोटर स्पीड पकड़ लेती है तो जो रोटर में फ्रीक्वेंसी होती है, रोटर में जो इंड्यूस ई एम एफ की फ्रीक्वेंसी होती है वो कम हो जाती है। तो ये हो जाती है F two equal to S into, यानी इसमें स्लिप की मल्टीप्लाई हो जाती है, ठीक है। तो स्लिप की जो मल्टीप्लाई हो जाती है तो उससे क्या हो जाता है, इसकी स्पीड, इसमें जो फ्रीक्वेंसी होती है रोटर की फ्रीक्वेंसी वो कम हो जाती है, लगभग 2 से 3 हर्ट्ज के आसपास हो जाती है। तो इतनी कम फ्रीक्वेंसी हो जाती है जब आपका मोटर स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला है, तो इसको डायरेक्ट याद कर लेना, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इस पर न्यूमेरिकल भी आते हैं आपके। तो हम नेक्स्ट देखते हैं इसमें, नेक्स्ट इसमें आता है टॉर्क, ठीक है। तो टॉर्क मैंने आपको डीसी मोटर में भी पढ़ा लिया था, उसमें भी टॉर्क के बारे में आया था। तो टॉर्क क्या होता है, टॉर्क का पहले फॉर्मूला होता है T equal to F into R.
ठीक है, तो कोई क्या होती है आपकी कोई कोई भी जो चीज़ जो सर्कुलर फॉर्म में या सिलेंड्रिकल फॉर्म में उस पर जो फोर्स लगता है उसको हम टॉर्क बोलते हैं। ठीक है, तो क्या होता है आपका जब स्टेटर क्या करता है, जो आपका रोटर होता है उसमें फोर्स लगाता है, तो जब फोर्स लगाता है तो इन फोर्सों के जो एडिशन होता है उसको हम टॉर्क बोलते हैं, जिसके कारण आपकी मोटर घूमती हो घूमती है। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला ये होता है, इसकी यूनिट न्यूटन मीटर, यानी फोर्स की न्यूटन और जो रेडियस यानी दूरी है उसकी मीटर, तो न्यूटन मीटर इसकी यूनिट होती है। अब इसमें भी टॉर्क आता है आपका, एक स्टार्टिंग टॉर्क होता है, एक रनिंग टॉर्क होता है। तो जो इस क्वेश्चन में पूछा है कि इंडक्शन मोटर का बढ़िया स्टार्टिंग टॉर्क तथा रनिंग टॉर्क लेने के लिए क्या क्या शर्त होनी है, यानी हमें अगर स्टार्टिंग टॉर्क को सही करना है तो क्या होना चाहिए और रनिंग टॉर्क को सही करना है तो उसके लिए क्या होना चाहिए। ठीक है, तो अभी मैंने आपको इससे पहले वाले जो डबल केज रोटर था उसमें बताया था कि स्टार्टिंग टॉर्क को अगर हमें सही करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, रेजिस्टेंस को बढ़ाना पड़ेगा। तो पहला तो ये जैसे आप इस टॉर्क को फॉर्मूला को याद कर लेना, ठीक है, टी स्टार्टिंग टॉर्क है, ठीक है, K one R two upon Z square. ठीक है, तो जो टॉर्क है वो डायरेक्ट स्टार्टिंग टॉर्क जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टेंस के। ठीक है, तो इस फॉर्मूले से अगर हम रेजिस्टेंस बढ़ाएंगे तो हमारा स्टार्टिंग का टॉर्क बढ़ जाएगा। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है स्टार्टिंग टॉर्क। तो स्टार्टिंग टॉर्क मैक्सिमम तब होगा जब हम रेजिस्टेंस को इंक्रीज़ करेंगे। ठीक है, तो इसलिए हमने जो डबल केज रोटर था उसमें बाहर जो वाइंडिंग करी थी तांबे के जो कंडक्टर उसकी करी, क्योंकि उनका रेजिस्टेंस आया तो उससे क्या हो जाएगा, टॉर्क इंक्रीज हो जाएगा। अभी हम जब slip ring motor बोलेंगे तो हम इसके स्टार्टिंग में क्या करेंगे, रियोस्टेट लगाएंगे, यानी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगाएंगे, जिससे हम इसका टॉर्क क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें आता है कि अधिकतम टॉर्क हम कब प्राप्त कर सकते हैं। तो मैक्सिमम टॉर्क हमें तब मिलेगा जब हमारा रोटर का रेजिस्टेंस इक्वल टू हो जाएगा रिएक्टेंस के इक्वल, एक्स टू के इक्वल। तो ये मैक्सिमम टॉर्क की कंडीशन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है पेपर में, मैंने खुद ये बहुत बार क्वेश्चन देख चुका हूँ। ठीक है, तो ये जब X two equal to R two equal to X two होगा तब हमारा मैक्सिमम टॉर्क मिलेगा। ठीक है, ये इसमें गिवन भी है क्वेश्चन ये। ठीक है, तो R two equal to X two जब हमारा मैक्सिमम हमारा मैक्सिमम टॉर्क हमें तब मिलेगा जब ये रोटर का रेजिस्टेंस इक्वल टू रोटर का रिएक्टेंस के बराबर होगा। ठीक, और अगर हमें रनिंग टॉर्क सही करना है तो रनिंग टॉर्क का जो फॉर्मूला ये है, ठीक है, तो रनिंग टॉर्क को सही करने के लिए क्या है, जो टॉर्क होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ईएमएफ के, ठीक है, यानी जो रोटर में ईएमएफ होगा उसके स्क्वायर के बराबर, यानी ईएमएफ हम बढ़ा देंगे तो उससे क्या हो जाएगा, आपका टॉर्क भी बढ़ जाएगा। दूसरा है रोटर के रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी रोटर का रेजिस्टेंस अगर हमने कम कर दिया, ठीक है, तो उससे भी आपका टॉर्क इंक्रीज हो जाएगा। यानी रनिंग के समय क्या करना है, टॉर्क जो रेजिस्टेंस होना चाहिए कम, इसलिए हमने डबल केज में जो यूज़ किया था रनिंग के लिए कॉपर कंडक्टर यूज़ किया था, क्योंकि उसका रेजिस्टेंस कम होता है तो उसका टॉर्क इंक्रीज हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है इसके लिए। तो ये जो मैंने अभी बताया है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको ज़रूर नोट कीजिएगा, ठीक है। अगर हम सप्लाई वोल्टेज को सप्लाई वोल्टेज को से भी क्या टॉर्क को कम ज़्यादा कर सकते हो, सप्लाई वोल्टेज बढ़ाने से टॉर्क आपका इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी आप इसको नोट कर सकते हैं, टॉर्क जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सप्लाई वोल्टेज के। तो नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट जो आपका इसमें आता है वो आता है slip ring motor, slip ring induction motor. जो अभी तक हम पढ़ रहे थे वो हम पढ़ रहे थे squirrel cage motor, तो अब आ गया आपका slip ring motor. तो slip ring motor में क्या होता है, केवल इसके रोटर में डिफरेंस होता है। उसका जो squirrel cage motor था उसका रोटर squirrel cage था, इसका मोटर slip रिंग टाइप का यानी वाउंड टाइप का होता है, इसलिए इसका नाम slip ring motor है, ठीक है। इसके जो रोटर में वाइंडिंग होती है, जबकि उसके रोटर में हम क्या करते थे, कॉपर कंडक्टर यूज़ करते थे, ठीक है, बार कंडक्टर यूज़ करते हैं, मगर इसमें जो होती है वाइंडिंग होती है आपकी, इसलिए इसे वाउंड रोटर भी बोलते हैं, वाउंड रोटर, ठीक है। स्लिप रिंग के रोटर को वाउंड रोटर बोलते हैं क्योंकि इसमें क्या होती है, वाइंडिंग होती है आपकी, ठीक है। तो बाकी इसका सेम होता है, स्टेटर होता है, स्टेटर में भी वाइंडिंग होती है, रोटर में भी वाइंडिंग होती है इसकी। इस मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क हाई होता है, सबसे पहली बात टॉर्क हाई होता है, जबकि उस मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क कम होता था, ठीक है। बाकी हम डबल केज वाली यूज़ करके उसका स्टार्टिंग टॉर्क को क्या करते थे, बढ़ाते थे, ठीक है। पावर फैक्टर इसका ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, इसका पावर फैक्टर भी ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें हम एक्सटर्नल रेजिस्टेंस यूज़ करेंगे, अभी मैं आगे आपको बताऊंगा, तो इससे इसका पावर फैक्टर भी इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। एक याद रखना, इंडक्शन मोटर जो भी होता है उसका पावर फैक्टर लैगिंग होता है, चाहे वो squirrel cage होगी चाहे वो इंडक्शन होगी, slip रिंग होगी। तो ये आप इसको ज़रूर याद रखें, बहुत बार पेपर में कोई पूछा जाता है। तो इंडक्शन मोटर का पावर फैक्टर हमेशा लैगिंग होता है, इसलिए जो इंडस्ट्री होती है उनका पावर फैक्टर हमेशा लो रहता है, ठीक है। वहाँ पे कैपेसिटर बैंक यूज़ करते हैं पावर फैक्टर को बढ़ाने के लिए, क्योंकि वहाँ पे इंडक्शन मोटर यूज़ होती है तो इंडक्शन मोटर क्या करती है, लैगिंग पावर फैक्टर देती है आपको। बाकी हम इसका डायग्राम देखते हैं।
तो ये आपका slip ring motor का क्या है, रोटर है, इसलिए इसको वाउंड रोटर बोलते हैं। तो ये इसके यहाँ पे क्या होती है, वाइंडिंग होती है, ठीक है, रोटर में। यहाँ पे इसकी स्लिप रिंग लगी होती है, ठीक है। स्लिप रिंग क्यों लगी होती है आपकी, उससे देखो ये अगर हम ये वाला डायग्राम देखें तो स्लिप रिंग से क्या होता है आपका बाहरी रेजिस्टेंस कनेक्ट होता है, ये आपका बाहरी रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो इस स्लिप रिंगों से क्या करते हैं, बाहरी रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हैं, इसलिए इसमें स्लिप रिंग लगाते हैं। और ये आपका स्टेटर हो गया, यहाँ पे थ्री फेज सप्लाई दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ से थ्री फेज सप्लाई आ रही है आपके। तो बाहरी रेजिस्टेंस से क्या करेंगे हम, टॉर्क को इंक्रीज करते हैं। स्टार्टिंग में क्या होता है, टॉर्क को हम रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर दिया तो इसका टॉर्क भी इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो जहाँ पे हमें हाई टॉर्क की ज़रूरत होती है वहाँ पे हम slip ring motor को यूज़ करते हैं। बाकी इसकी वर्किंग सेम है, तो आप इसको पढ़ लेना, जो जो मैंने बताया यही है इसमें केवल, ठीक है। तो वाउंड रोटर यूज़ होता है, स्लिप रिंग यूज़ होती है। स्लिप रिंग में क्या होता है, बाहरी रेजिस्टेंस कनेक्ट होता है, ठीक है। रेजिस्टेंस को इसलिए कनेक्ट करते हैं ताकि इसका हम टॉर्क को बढ़ा सकते हैं। slip ring motor को वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ पे हमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क की ज़रूरत होती है, इसका पावर फैक्टर भी सही होता है, ठीक है। तो यह इसकी वर्किंग होगी और डायग्राम हो गया। तो इसमें केवल आप इतना ही याद कर सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यही है। तो इसका टॉर्क ज़्यादा क्यों होगा, क्योंकि इसमें हम रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर सकते हैं बाहर से इसमें रेजिस्टेंस को लगा के, जबकि स्क्वायरल केज वाली में हम बाहरी रेजिस्टेंस को ऐड नहीं कर सकते थे। उसमें अगर हमने अंदर ही वाइंडिंग कर कॉपर कंडक्टर लगा दिया तो तभी वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें ये slip ring motor का डायग्राम है जो मैंने अभी पीछे बताया था, ठीक है, सेम टू सेम है। ये आपका आ गया रोटर, ठीक है, ये आपकी थ्री फेज सप्लाई आ गई। रोटर में स्लिप रिंग थ्रू के थ्रू यहाँ पे बाहरी रेजिस्टेंस आपका कनेक्ट हो गया, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं डिफरेंस दोनों में, अगर हम इनकी तुलना करें तो क्या करें, देखते हैं स्पीड किसकी ज़्यादा होती है। स्पीड क्या होती है, स्क्वायर केज की बहुत कम होती है, इसकी स्पीड लगभग स्थिर होती है, पर लो, लोड बढ़ने से इसमें कुछ अंतर आ जाता है, ठीक है। टॉर्क, टॉर्क किसका ज़्यादा होता है, ये मैंने अभी बताया था, स्क्वायर केज का क्या होता है, स्टार्टिंग टॉर्क उत्तम होता है स्लिप रिंग का, ठीक है, इस स्लिप रिंग वाली का ज़्यादा होता है, ठीक है, मगर स्लिप रिंग वाली की स्पीड कम होती है आपकी, इसकी स्पीड लगभग स्थिर होती है। इंडक्शन मोटर को इसलिए भी हम ज़्यादा यूज़ करते हैं इंडस्ट्रीज़ में या किसी भी चीज़ में, क्योंकि स्पीड इसकी कांस्टेंट रहती है, ठीक है, लोड बढ़ने पे थोड़ी कम होगी। टॉर्क किसका ज़्यादा होगा, slip ring motor का ज़्यादा होगा स्टार्टिंग टॉर्क।
और रनिंग टॉर्क भी अच्छा होता है। इसका स्टार्टिंग टॉर्क कम होता है, ये मैंने बता देता, और रनिंग टॉर्क भी अच्छा होता है। Current, starting current full current से आधा होता है, इसमें स्टार्टिंग करंट आधा होता है या फुल लोड करंट का पाँच गुना होता है। स्पीड कंट्रोल, स्पीड कंट्रोल कैसे करते हैं हम? इसमें स्पीड कंट्रोल करते हैं बाहरी रेजिस्टेंस को हमने लगा रखा है, ठीक है, यहाँ पे इससे हम करंट की वैल्यू को कम ज़्यादा करके इसकी स्पीड को कम ज़्यादा करते हैं। बाकी इसमें क्या कर सकते हैं, फ्रीक्वेंसी को बढ़ा के, पोलो को कम ज़्यादा करके इसकी स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हैं। पावर फैक्टर, आपकी स्लिप रिंग वाली मोटर का पावर फैक्टर थोड़ा अच्छा होता है, जीरो पॉइंट एट से जीरो पॉइंट नाइन वन के आसपास है, जबकि इसका पावर फैक्टर थोड़ा कम होता है, जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट के आसपास। ठीक, पावर फैक्टर कितना होना चाहिए, लगभग एक के आसपास होना चाहिए, ठीक है, ये आप जरूर याद कर लेगा ना इसमें। बाकी तो इसमें सेम वैसी है। केयर किसकी, इसकी काफ़ी देखभाल करनी पड़ती है क्योंकि बाहर रेजिस्टेंस हमने लगा रखा, इसकी देखभाल कम करनी पड़ती है, इसका जो बनावट होती है रफ एंड टफ है, ठीक है। कॉस्ट किसकी आज ज़्यादा आती है, इसकी स्लिप रिंग वाली की कॉस्ट ज़्यादा होती है क्योंकि इसमें रेजिस्टेंस लगाने पड़ते हैं, इसका मूल्य कम होता है। उपयोग हाई स्टार्टिंग टॉर्क की जहाँ हमें ज़रूरत होती है, जैसे रोलिंग मिल्स हो गया, लिफ्ट लिफ्ट हो गई, क्रेन हो गई, वहाँ पे इसका यूज़ करते हैं। आम मशीन जैसे खाद की मशीन होगी, machine pump, blower, grinding machine, lathe machine, वहाँ पे यूज़ करते हैं किसका, आपका स्क्वायर केज वाली का। बनावट, इसका रोटर वाउंड होता है, स्टेटर एक जैसा होता है, इसका स्क्वायर केज होता है, ये मैंने बता दिया। इसमें कॉपर कंडक्टर यूज़ करते हैं, यानी कॉपर या एल्यूमिनियम का बार कंडक्टर यूज़ करते हैं, इसमें वाइंडिंग करते हैं। कॉपर लॉस, कॉपर लॉस अधिक तो होता है, अधिक होता है, इसकी इसकी क्षमता कम होती है, इसमें लॉस कम होता है क्योंकि इसमें कंडक्टर यूज़ करते हैं, इसमें वाइंडिंग यूज़ करते हैं, ठीक है, तो इसलिए इसकी क्षमता ज़्यादा होती है। तो याद रखना किसकी क्षमता ज़्यादा होती है,
स्क्वायरल केज वाले की क्षमता ज़्यादा होती है, ठीक है, इसमें लॉस कम होता है।
तो ये आज के लिए केवल इतना ही था। अब इसमें आपका जो रह गया स्पीड कंट्रोल मेथड रह गए और स्टार्टर रह गए। स्टार्टर पर मैंने वीडियो बना चुका हूँ पहले ही, तो मैं उसका आपको लिंक दे दूँगा, तो उस पर मैं देखता हूँ अगर वीडियो बनानी होगी तो बना दूँगा। बाकी इसमें स्पीड कंट्रोल मेथड रह गया, वो मैं आपको ज़रूर पढ़ाऊँगा। तो ये था आज के लिए, आप मेरे साथ बने रहिए। जो जो मैंने आज आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखवा यहाँ पे वीडियो में बताई है वो आप ज़रूर नोट करना, यही पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो थैंक यू.